मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद से भारत की सेना पहले की तुलना में अधिक शक्तिशाली हुई है। लड़ाकू विमानों और भारी तोप से लेकर पनडुब्बी रोधी विमानों के द्वारा भारत के सशस्त्र बलों को और मजबूत किया जा रहा है। यह मोदी सरकार की ही नीतियों की देन है कि आज रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान रूस के खिलाफ ना जाने के बाद भी अमेरिका जैसा देश भारत पर दबाव बनाने में नाकाम रहा है। देश आज रक्षा क्षेत्र में इतना आगे बढ़ चुका है कि कोई भी देश भारत के खिलाफ युद्ध तो दूर, कुछ भी अनर्गल बोलने से बचते हुए दिखाई पड़ता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे बड़ा ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं शाश्वत सिंह आपको बताऊंगा कि कैसे रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने चीन को कड़ा संदेश दिया है और कैसे भारत के सशक्त पहलू को Rajnath Singh ने डटकर दुनिया के सामने रखा है। तो चलिए अविलंब आरंभ करते हैं। Rajnath Singh ने कहा कि अगर भारत को नुकसान हुआ तो भारत किसी को भी नहीं बख्शेगा। उन्होंने आगे कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत एक शक्तिशाली देश के रूप में उभरा है और दुनिया के शीर्ष तीन अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। Rajnath Singh ने San Francisco में भारतीय अमेरिकी समुदाय को अपने संबोधन में अमेरिका को एक सूक्ष्म संदेश भी भेजा कि नई दिल्ली जीरो सम गेम की कूटनीति में विश्वास नहीं करती है। उन्होंने कहा, भारत एक द्विपक्षीय संबंध बनाने में विश्वास करता है जो किसी भी देश के लिए उचित है। उन्होंने आगे कहा कि अगर भारत के एक देश के साथ अच्छे संबंध हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि किसी अन्य देश के साथ उसके संबंध खराब हो जाएंगे। भारत ने इस तरह की कूटनीति कभी नहीं अपनाई है, भारत इसे कभी नहीं अपनाएगा। रक्षा मंत्री यहां वाशिंगटन डीसी में भारत यूएस दो प्लस दो मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लेने के लिए आए थे। इस बैठक में San Francisco में भारतीय वाणिज्य दूतावास द्वारा उनके सम्मान में आयोजित एक स्वागत समारोह में रक्षा मंत्री ने चीन के साथ सीमा पर भारतीय सैनिकों द्वारा दिखाई गई वीरता के बारे में बताया। Rajnath Singh ने कहा, मैं खुले तौर पर यह नहीं कह सकता कि भारतीय सैनिकों ने क्या किया और हमने क्या फैसले लिए, लेकिन मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि चीन को एक संदेश गया है कि अगर भारत को नुकसान हुआ तो भारत किसी को नहीं बख्शेगा। आपको बता दें कि 5 मई 2020 को पैंगोंग झील क्षेत्रों में हिंसक झड़प के बाद भारतीय और चीनी सेनाओं के बीच लद्दाख सीमा गतिरोध शुरू हो गया। 15 जून 2020 को गलवान घाटी की झड़पों के बाद भारत चीन के बीच झड़पों में 20 भारतीय सैनिक और अनेक संख्या में चीनी सैनिक मारे गए।
इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि चीन के लगातार पीठ में छुरा घोंपने और भारत की कीमत पर अपने क्षेत्र के विस्तार करने के उत्साह के कारण भारत और चीन के बीच द्विपक्षीय संबंध ऐतिहासिक स्तर पर गिर गए हैं। भारत और चीन ने पूर्वी लद्दाख गतिरोध को सुलझाने के लिए अब तक 15 दौर की सैन्य वार्ता की है। वार्ता के परिणाम स्वरूप दोनों पक्षों ने पिछले साल पैंगोंग झील के उत्तरी और दक्षिणी किनारे और गोगरा क्षेत्र में अलगाव की प्रक्रिया पूरी की। आपको बता दें कि यूक्रेन संकट पर भारत की स्थिति और रियायती रूसी तेल की खरीद के अपने फैसले पर वाशिंगटन के साथ तनाव के बीच उनकी टिप्पणी आई है। भारतीय समुदाय को अपने संबोधन में Rajnath Singh ने कहा कि अतीत में यदि दुनिया का कोई भी देश विकसित और समृद्ध होना चाहता था तो वे हमेशा भारत के साथ एक जीवंत व्यापार स्थापित करने के बारे में सोचते थे। भारत की छवि बदल गई है, भारत का मान बढ़ गया है। अगले कुछ सालों में दुनिया में कोई ताकत भारत को दुनिया का शीर्ष तीन अर्थव्यवस्था बनने से नहीं रोक सकती। रक्षा मंत्री ने कहा कि आठ वर्षों में मोदी सरकार ने देश को बदल दिया और भारत की छवि बेहतर के लिए बदल गई है। विश्व स्तर पर लोगों ने अब महसूस किया है कि भारत अब एक कमजोर देश नहीं है, यह विश्व का शक्तिशाली देश है। आज भारत में दुनिया का नेतृत्व करने की क्षमता है। भारत की यह क्षमता एक ऐसी चीज है जिसे अब दुनिया ने महसूस किया है। उन्होंने कहा कि इतने कम समय में भारत जैसे देश के लिए इससे बड़ी उपलब्धि और कुछ नहीं हो सकती। आज हमारे पास एक नया और आत्मविश्वास से भरा भारत है। भारत अब एक आत्मनिर्भर देश बनने की ओर अग्रसर है और मोदी सरकार इस संबंध में रक्षा क्षेत्र सहित कई महत्वपूर्ण कदम उठा रही है। भारत ने अपने रक्षा क्षेत्र के स्वदेशीकरण की दिशा में कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं और भारत आज एक आर्थिक शक्ति बनने के लिए आगे बढ़ रहा है और सरकार न केवल अपने लोगों के कल्याण और समृद्धि की दिशा में काम कर रही है, बल्कि दुनिया के अन्य हिस्सों में भी लोगों की मदद कर रही है। चीन पर Rajnath Singh की ताजा टिप्पणी वास्तव में एक और संकेत है कि भारत आवश्यकता पड़ने पर अपने रुख से पीछे नहीं हटेगा। देश अपनी संप्रभुता से समझौता नहीं करेगा और देश की सुरक्षा के लिए जवाबी कार्रवाई के लिए हमेशा प्रतिबद्ध रहेगा। भारत आज जिस तरह से वैश्विक शक्ति बन गया है, उसके बाद से चीन सहित अमेरिका अथवा पश्चिमी देश भी भारत के सामने नतमस्तक हो गया है। भारत आज नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में अब किसी भी देश को करारा जवाब देने के लिए तैयार है और यह आज के परिदृश्य में रूस यूक्रेन युद्ध प्रकरण में दुनिया देख रही है।